Hello everyone, welcome to Quant Study. मैं आपको करा रही हूँ JKSSB class IV की recruitment के लिए जीए का जो पार्ट है, हमारा INDIAN HISTORY का आज थर्ड लेक्चर है MODERN HISTORY का। अगर आपको मेरे पुराने लेक्चर्स देखने हैं तो आप जाइए प्लेलिस्ट में, JKSSB की अलग से GENERAL AWARENESS की, अ, प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पर जाकर आप मेरे सारे लेक्चर्स चेक कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर अभी तक आपने सोशल मीडिया हैंडल्स को नहीं किया है फॉलो तो आप जाकर कर लीजिए। मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारों के लिंक्स अवेलेबल हैं। Facebook में आपको हमारे चैनल की अपडेट्स मिलती रहती है। INSTAGRAM पर हम आपको न्यू recruitment, अ, अपडेट्स और, अ, कुछ जीके बाइट्स जो हैं वो भी देते हैं। TELEGRAM में, में हम आपको, अ, क्विज़ प्रोवाइड कराते हैं जिससे और पीडीएफ्स इस, अ, लेक्चर्स की, बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि पीडीएफ्स कहाँ होती हैं, तो पीडीएफ्स इन लेक्चर्स की जो हैं वो आपको TELEGRAM पे प्रोवाइड होती हैं। तो, अ, आप क्विजेज़ के लिए और पीडीएफ्स के लिए आप हमारा TELEGRAM चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज का लेक्चर देख लेते हैं। आज हम आप, आज मैं, अ, लेकर आई हूँ आपके लिए इंपॉर्टेंट गवर्नर जनरल जो थे इंडिया के, that were there till 1857. So it starts with Robert Clive. Robert Clive, uh, दो बार, uh, रह चुके हैं गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। ओके, इन्हीं के time पे डुअल गवर्नमेंट बंगाल में शुरू हुई थी इन 1765। He was a British officer जिन्होंने एस्टैब्लिश किया था मिलिट्री और पॉलिटिकल सुप्रीमेसी को ईस्ट इंडिया कंपनी में। अगर आपको याद हो तो रॉबर्ट क्लाइव के time पे ही बैटल ऑफ प्लासी हुई थी, जो लड़ी थी सिराजुद्दौला ने बंगाल के। ठीक है, अ, the foundation of British Empire in India were, it is said, led by Robert Clive. Uh, he is the conqueror of India, ऐसा बोला जाता था that he is the conqueror of India. Robert Clive जो थे वो इंडिया में आए थे, uh, in 1743 as a civil servant, और बाद में इनको ट्रांसफ़र कर दिया था मिलिट्री सर्विस में, and then in 1753 he return to England. Okay, अब उसके बाद आए आपके Warren Hastings. He abolished the dual uh, government system जो रॉबर्ट क्लाइव ने शुरू किया था। इनके time पर, uh, जो लैंड रेवेन्यू सिस्टम था वो शुरू किया गया, uh, 1772 में। ठीक है, इन्होंने ही एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की भी फाउंडेशन की थी with the help of William Jones. Uh, इनके इंग्लैंड जाने के बाद इनकी इम्पीचमेंट, अ, शुरू कर दी थी against him in the House of Lord.
He was the first governor general of Bengal. ठीक है, अगर first governor general of Bengal की बात की जाए तो फिर वॉरेन हेस्टिंग्स का नाम आता है। इन, इनके time पे ही first Anglo Maratha war, second Anglo Mysore war इन्हीं के time पर हुई थी और रोहिला वॉर भी इन्हीं के time पर हुई थी। अब आती है बारी लॉर्ड कॉर्न कॉर्नवालिस की। तो he was the first person to codify laws. ठीक है, कोड जो था वो सेपरे, सेपरेट किया गया था रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन से from the administration of justice. इन्होंने ही डिस्ट्रिक्ट जज की पोस्ट भी बनाई थी पहली बारी। इन्हीं के time पे परमानेंट सेटलमेंट जो कि लैंड रेवेन्यू का ही एक पार्ट था उसे इंट्रोड्यूस किया गया। कॉर्नवालिस को father of civil service in India भी बोला जाता है। इन्हीं के time पे थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर हुई और इन्होंने टीपू सुल्तान को हराया था। इन इन 1793 ये इंग्लैंड वापस चले गए थे to receive the title of marquess और इन्हें प्राइवी काउंसिल में सीट भी ग्रांट हुई थी। ठीक है, इसके बाद आते हैं आपके लॉर्ड वेलेस्ली। इन्हें, इन्होंने अपने आप को ही बंगाल टाइगर बोला हुआ है। ठीक है, इन्हीं के time पे सब्सिडरी अलायंस सिस्टम शुरू हुआ था। मद्रास की प्रेसिडेंसी जो है वो इन्हीं के time पे आ, बनाई गई थी। ठीक है, अ, पहले बंगाल जो था वो जस्ट एक प्रोविंस था, बाद में उसे प्रेसिडेंसी बना बना दिया गया था। इसी तरह से मद्रास को भी प्रेसिडेंसी बना दिया गया था। इन्हीं के time पर ट्रीटी ऑफ बासे साइन हुई थी और इन्होंने ही सेकंड एंग्लो मराठा वॉर लड़ी थी। अब सब्सिडरी अलायंस की बात हुई है तो सब्सिडरी अलायंस क्या है? It was introduced by Wellesley. ठीक है, इससे क्या होता था कि ये टेरिटरीज को कैप्चर करते थे बिना कोई लड़ाई किए हुए। इसमें था क्या एक्चुअली में प्रोविजन कि एक मिलिट्री अलायंस थी जिसके अंदर इंडियन स्टेट्स जो थी उनको एक अमाउंट पे करनी पड़ती थी ब्रिटिशर्स को to maintain an army in the state. ठीक है, इन रिटर्न ब्रिटिशर्स क्या करते थे कि उनको बाहर या अंदर के किसी भी खतरे से बचाते थे। अगर इंडियन स्टेट्स फेल हो गए ब्रिटिशर्स को पैसे पे करने में तो ब्रिटिशर्स जो थे वो उनकी टेरिटरी का कोई एक पार्ट जो थे वो हड़प लेते थे। पहली स्टेट जो थी जो सब्सिडरी अलायंस के अंडर इन्होंने एनेक्स की थी दैट वाज हैदराबाद, एंड अगर लास्ट की बात की जाए तो दैट वाज अवध, जिसकी वजह से रिवोल्ट ऑफ 1857 हैपेंड। ठीक है, then came Lord Hastings. Lord Hastings जो थे इन्होंने रैयतवारी सिस्टम शुरू किया था मद्रास प्रेसिडेंसी में। ठीक है, अ, और रैयतवारी सिस्टम जो था वो एक्चुअली में किसने शुरू किया था? गवर्नर थॉमस मुनरो ने। बट उस time पर गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड हेस्टिंग्स। ठीक है, अब अगर आ, मैं आपको बताऊँ तो गवर्नर जनरल जो थे वो हेड होते थे प्रेसिडेंसीज के और एक, हर एक प्रेसिडेंसी के एक गवर्नर होते थे, इसीलिए यहाँ पर मद्रास प्रेसिडेंसी के गवर्नर जो थे वो थॉमस मुनरो थे, बट इन जनरल जो गवर्नर जनरल थे ही वॉज लॉर्ड हेस्टिंग्स। ठीक है, इन्होंने ही policy of intervention and war शुरू अडॉप्ट किया था और महलवारी सिस्टम जो था वो भी इन्हीं के time पे इंट्रोड्यूस हुआ था बाय जेम्स थॉमसन। अब अगर आप लैंड रेवेन्यू सिस्टम्स की बात करें तो तीन टाइप के सिस्टम्स थे। पहला आपने पढ़ा परमानेंट सेटलमेंट जो कॉर्नवालिस ने इंट्रोड्यूस किया था। It was introduced in Bengal, उस time पे बंगाल ही था तो बंगाल में इंट्रोड्यूस किया गया। तो वहाँ पर क्या था, एक अमाउंट फिक्स कर दी गई, एक टैक्स अमाउंट जो कि देनी पड़ेगी ज़मींदार को, ब्रिटिशर्स को। ठीक है, तो था क्या इसमें, ज़मींदार जो थे उन्हें बोल दिया गया कि आप ही अपनी लैंड के ओनर्स हैं। ज़मींदार जो थे वो वन इलेवेंथ पार्ट जो है वो रेवेन्यू का अपने पास रख सकते हैं और टेंथ इलेवेंथ पार्ट जो है वो किसको देना पड़ेगा, ब्रिटिशर्स को। ठीक है, ब्रिटिशर्स को देना पड़ेगा टेंथ इलेवेंथ पार्ट और वन इलेवन पार्ट जो है ये अपने पास रख सकते हैं। और इन्हें छूट दी गई थी कि आप जितना मर्जी रेवेन्यू अपने जो लैंड से है वो आप अटेन कर सकते हैं, बस उसका टेंथ इलेवेंथ पार्ट जो है वो ब्रिटिशर्स को जाएगा और इतना पार्ट आप खुद रख सकते हैं। तो इसी वजह से ये जो सिस्टम था ये बहुत ही ज़्यादा एक्सप्लॉयटेटिव था। ज़मींदार अपना पैसा बढ़ाने के लिए और भी ज़्यादा अप्रेस करते जा रहे थे पीजेंट्स को जो कि उनकी लैंड पे काम करते थे। देन केम रैयतवारी सिस्टम जो कि मद्रास जो कि मद्रास, बॉम्बे और असम में इंट्रोड्यूस हुआ था बाय थॉमस मुनरो। मैंने आपको बताया थॉमस मुनरो जो थे वो मद्रास प्रेसिडेंसी के गवर्नर थे। यहाँ पे कंपनी जो थी वो डायरेक्टली टैक्स वसूल रही थी फार्मर्स से। पहले में क्या था, परमानेंट सेटलमेंट में ज़मींदार फार्मर्स से लेके कंपनी को दे रहे थे। रैयतवारी में फार्मर्स से डायरेक्टली कंपनी वसूल रही थी। And then came the third one, Mahalwari system, जो कि मेनली सेंट्रल इंडिया में इन्होंने लगाया था। इसमें क्या था, जो विलेज का हेड था, जो प्रधान था, he was responsible tax collect करने के लिए और वो टैक्स कलेक्ट करके उसे ब्रिटिशर्स को देना होता था। ठीक है, तो ये हो आ, हो गए आपके तीन सिस्टम्स जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है। आपको यही पता होना चाहिए कि किस सिस्टम में आ, कौन टैक्स लेता था और ये सिस्टम किसने इंट्रोड्यूस किया था। देन अगर हम नेक्स्ट गवर्नर जनरल की बात करें तो that was Lord William Bentinck. ठीक है, ये फर्स्ट गवर्नर जनरल थे ऑफ इंडिया। इससे पहले प्रेसिडेंसीज के होते थे, उसके बाद ये फर्स्ट गवर्नर जनरल बना दिए गए इंडिया के। ठीक है, इन्हें मोस्ट लिबरल बोला जाता है और इन्होंने एजुकेशन सिस्टम पे बहुत काम किया है। इन्होंने ही सती को बैन किया, फीमेल इन्फेंटिसाइड को बैन किया, मतलब जो जो भी इन्हें इंडियन कस्टम्स में गलत लगती गई चीज़ें इन्होंने उन्हें बैन कर दिया। इंग्लिश को इन्होंने कोर्ट लैंग्वेज बना दिया और lower court, higher court language बना दिया और लोअर कोर्ट में अभी भी पर्शियन ही चल रही थी। इन्होंने क्या किया, इन्होंने अबॉलिश किया कोर्ट ऑफ अपील्स को, ठीक है, जो कि कॉर्नवॉलिस ने सेट किया था, अ, और इन्हें लिबरेटर ऑफ प्रेस भी बोला जाता था। Then came Lord Dalhousie. Lord Dalhousie ने भी बहुत काम किया है इंडिया में। He introduce the policy of doctrine of lapse, जिससे जो भी, अ, मैं आपको आगे बताऊंगी इन डिटेल कि डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स में एक्चुअली में कैसे ब्रिटिशर्स, अ, जो रूलर्स की जो टेरिटरी थी उसे हड़पते थे। इसने ही वुड्स डिस्पैच भी इंट्रोड्यूस किया, which is known as the Magna Carta of English education in India. और, अ, ये किससे प्रिपेयर करवाया था? चार्ल्स वुड से, ठीक है। तो इसमें क्या था कि प्राइमरी एजुकेशन से लेकर यूनिवर्सिटी लेवल की एजुकेशन के लिए पूरी प्रॉपर स्कीम बनाई हुई थी, which was very important for the education system in India. First railway line जो थी वो भी इन्हीं के time पर शुरू करवाई गई थी, फ्रॉम बॉम्बे टू थाने, और जो सेकेंड रेलवे लाइन थी that was from Calcutta to Raniganj. बहुत इंपॉर्टेंट है कि फर्स्ट रेलवे लाइन जो थी, ये बहुत बार एग्जाम्स में पूछा जाता है कि फर्स्ट रेलवे लाइन जो थी वो कहाँ से कहाँ तक की थी और कब इंट्रोड्यूस हुई थी। So it was introduce in 1853 from Bombay to Thane. Okay, then इन्होंने ही, अ, कम्युनिकेशन सिस्टम भी इम्प्रूव करने की कोशिश की थी इन इंडिया। सो इन्हीं के time पर पोस्ट, अ, पोस्ट और टेलीग्राफ लाइंस जो थी वो लेड हुई थी फ्रॉम कैलकाटा टू आगरा। इन्हीं के time पे हिंदू मैरिज एक्ट भी पास हुआ था, एक पोस्ट ऑफिस एक्ट भी पास हुआ था, ठीक है। He was the youngest governor general of India और इन्होंने सबसे ज़्यादा रूल किया है इंडिया पे as governor general of India. इन्हीं के time पे एक इंजीनियरिंग कॉलेज भी खोला गया है रुड़की में, later on it was converted into I I T Roorkee. और एक पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट भी बनाया गया था फर्स्ट time, अ, इंडिया में, और, अ, इन्होंने काफ़ी रोड्स वगैरह पर भी, अ, इम्प्रूव करने के लिए काम किया, ठीक है। इनकी जो मेजर पॉलिसी दैट पॉलिसी थी that was doctrine of lapse. तो उस डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स में, लैप्स में था क्या actually? It was introduced in 1848 और इसमें ये था कि ब्रिटिशर्स को राइट था किसी भी इंडियन स्टेट को एनेक्स करने का अगर उसका जो रूलर है वो मर जाता है विदाउट अ नेचुरल सक्सेसर। इसकी जो बहुत ही, अ, प्रोमिनेंट स्टोरी है वो झांसी से रिलेटेड है, क्योंकि रानी लक्ष्मीबाई का कोई नेचुरल सक्सेसर नहीं थे, तो इन्होंने, अ, झांसी को हड़पने की कोशिश की थी and Rani Lakshmibai revolted against it, uh, and she was also a part of revolt of 1857 as you all know. Then came the last governor general of India, he was Lord Canning.
और, अ, क्योंकि 1857 के बाद ये, अ, भी कंटिन्यू किया इन्होंने, तो ही became the first viceroy of India. देखो, जब तक ईस्ट इंडिया कंपनी चला रही थी एडमिनिस्ट्रेशन को इंडिया में, तब तक गवर्नर जनरल्स ऑफ इंडिया, और जब ब्रिटिश क्राउन के अंडर आ गया इंडिया तो तब वाइसरॉय बनना शुरू हो गए थे, ठीक है। अब ये, अ, मैंने आपको कहाँ पढ़ाया है, तो आपको लास्ट लेक्चर में पढ़ाया है कि what were the outcomes of revolt of 1857। तो इन्हीं के time पे रिवोल्ट ऑफ 1857 हुई थी। Queen's Victoria's proclamation and passing the Indian Council Act of 1858, जिससे वाइसरॉयज बनना शुरू हो गए थे। डॉक्ट्रिन, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स जो था उसे विड्रॉ कर लिया गया। न्यू यूनिवर्सिटी सेटअप की गई कैलकाटा, बॉम्बे और मद्रास में। अ, इंडिगो रिवॉल्ट भी इन्हीं के time पर हुआ था बंगाल में। अ, बहादुर शाह जफ़र थे, उन्हें रंगून भेज दिया गया, एग्जाइल, अ, कर दिया गया उन्हें। और आईपीसी और जो क्रिमिनल, अ, पीनल कोड है ये भी इन्हीं के time पर एनैक्ट हुआ था। इनकम टैक्स इंट्रोड्यूस हुआ फर्स्ट time, और इंडियन हाई कोर्ट एक्ट जो था वो भी एनैक्ट किया गया in the leadership of Lord Cannings. With this, I complete all the go-, Governor Generals of India that were there till 1857. Uh, I'll come up with the next lecture, uh, on Thursday. I hope आपको आज का लेक्चर समझ आया हो। आज भी कुछ क्वेश्चंस हैं इस लेक्चर से रिलेटेड आपके लिए। आई होप मैं आप कमेंट में ज़रूर इन्हें रिप्लाई करेंगे। Uh, इनके आंसर्स जो हैं वो वीडियोस में ही छुपे हुए हैं। You just have to replay the video अगर आपको अभी तक आंसर्स इनके नहीं मिले हैं। आप पढ़िए वीडियो को दोबारा, आप करिए। देखिए आपके पास बहुत कम time है, ठीक है। अभी, अ, जब आपके एग्ज़ाम की डेट्स आ जाएंगी तब आपका सिर्फ मोटिव होना चाहिए रिविजन का। इससे पहले इतना time आपको अभी मिला है, जो एग्ज़ाम डेट्स आने से पहले का मिला हुआ है, make sure that you are utilising this time very well, you are preparing your notes, you are revising your notes, uh, every now and then, ताकि जब आपका एग्ज़ाम आए तो आपके ऊपर ज़्यादा बर्डन नहीं हो और आप आराम से उस एग्ज़ाम को क्रैक कर पाएँ। और ये तभी हो सकता है अगर आप time टू time रिविजन करेंगे, अपने नोट्स को अच्छे से पढ़ेंगे, और, अ, जो मैं, अ, जो भी हम सब टीचर्स पढ़ाते हैं आपको, उसको आप ध्यान से समझेंगे। और अगर कोई डाउट्स हैं तो यू आर मोस्ट वेलकम, आप उन डाउट्स को पूछिए, हम आपके डाउट्स को भी क्लियर करेंगे। Okay, with that, uh, I complete my lecture for the day. Thank you so much and God bless you.